हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है Iti fitter YouTube channel में। फ्रेंड्स, कल हमारी फर्स्ट क्लास हुई थी, अगर आपने देखा नहीं है तो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और जो कल हम लोगों ने पढ़ा था वो यहाँ तक पढ़ लिया था, आप देख सकते हैं स्क्रीन में। और कल हमने कल हम लोगों ने काफ़ी कुछ सीखा था, एबीसी क्या है और सीपीआर के बारे में, पीपी के बारे में जाना था। आज हम पढ़ेंगे फाइव एस के बारे में। फाइव एस से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं, तो फाइव एस के बारे में हम लोग जानेंगे। और फाइव एस कहाँ की प्रणाली है ये एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो फाइव एस हमारी जापान की प्रणाली है, ठीक है। इसके अलावा इसमें फाइव फाइव एस का मतलब क्या है यहाँ पे, फर्स्ट फाइव एस का मतलब क्या है यहाँ पे, शॉर्ट, ठीक है। शॉर्ट का मतलब क्या होता है, मान लीजिए बहुत सारे टूल हैं उसमें मिक्स टूल पड़े हुए तो उनको छांटना, ठीक है, छटनी करना हमारा शॉर्ट में आता है। सेट, जो भी बहुत सारे टूल पड़े हुए थे उसमें हमने तो अनावश्यक चीज़ें, जो अनावश्यक टूल थे उनको हटा तो दिया है, लेकिन उसमें कुछ इम्पोर्टेंट टूल हैं, ठीक है, वो भी इम्पोर्टेंट टूल है। मान लीजिए कोई स्मूथ फाइल है, बास्टर्ड फाइल है, वो भी क्या है, मिक्स रखी हुई है। तो अब हम जब ढूंढने जाते हैं, है ना, तो हम ढूंढ नहीं पाते हैं। अगर हमें पता हो कि ऑर्डर में कोई चीज़ रखी हुई है, तो अगर हमें ढूंढना होगा स्मूथ फाइल है कोई भी हो, सीरियल से अगर कोई चीज़ रखी होती है तो हम आसानी से ढूंढ लेते हैं, है ना। कि मान लीजिए एक नंबर की प्लेट यहाँ पर है, दो नंबर की यहाँ पर है, तो नब्बे नंबर की प्लेट कहाँ पर होगी, क्योंकि सीरियल से अगर कोई चीज़ रखी होती है आसानी से ढूंढ लेते हैं, उसी को बोलते हैं सीटोन या सेट। इसी को अगर फुल पूरा बोला जाए सेट इन ऑर्डर, मतलब यहाँ पे क्या है, ऑर्डर में रखते हैं, ठीक है। तो आप समझ गए शॉर्ट में, में क्या होता है, छटनी करना या अनावश्यक चीज़ों को हटाना। सेट में क्या होता है या सीटोन, इसी को दोनों नाम याद रखना है, सीटोन या सेट। इसमें क्या होता है कि हम ऑर्डर में रखते हैं, ठीक है, टूलों को ऑर्डर में रखना। इसके अलावा साइन क्या होता है, वर्कशॉप को साफ करना। स्टैंडर्डाइज में क्या आता है हमारा, ये तीनों आते हैं, ठीक है। स्टैंडर्डाइज स्टैंडर्डाइज में क्या आता है, इसको हम सिकेसु बोलते हैं, ठीक है। इसे हम क्या बोलते हैं, सिकेसु। आसानी आसान भाषा में याद करने के लिए इसे हम सिकेसु बोलते हैं। तो इसमें हमारा क्या आता है कि साफ़ सफाई और ऑर्डर में रखना, इसमें हमारा इंपॉर्टेंट तीनों चीज़ आता है। लेकिन एग्जाम में ऐसे अगर पूछ लेता है कि बताइए कि फाइव एस में एस फाइव एस में क्या कौन सा यस है जिसमें आपका ऑर्डर में रखना है और साथ में प्लस सफाई भी होनी चाहिए, तो वो हमारा किसके अंतर्गत आएगा, वो सिकेसु के अंतर्गत या स्टैंडर्डाइज के अंतर्गत आएगा। अगर क्वेश्चन पूछा है कि वर्कशॉप की सफाई वगैरह रखना है तो वहाँ पर हम साइन की आ, साइन के लिए जाएंगे और मशीनों चालू हालत में होनी चाहिए, है ना, तो ये हमारा सस्टेन में आता है, ठीक है। चलिए इसका हम लोग फिगर के माध्यम से भी समझ लेते हैं, जिससे कि और अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा।
देखिए इस इमेज को आप देख रहे होंगे, बहुत ही आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ पे ऊपर हेडिंग लिखा हुआ है फाइव फाइव एस मेथोलॉजी, ठीक है। तो ये विधि है, यहाँ पर दिखाया गया है फिगर के माध्यम से। नंबर एक में है शॉर्ट। ये व्यक्ति क्या कर रहा है, जो अनावश्यक चीज़ें हैं उनको हटा रहा है, ठीक है। ये तो आप समझ पा रहे हैं, छटनी करना। ये व्यक्ति क्या कर रहा है, छटनी कर रहा है। छटनी होने के बाद हम हमने क्या कहा था, सेट, या फिर उसको आप बोल दो सेट इन ऑर्डर, ऑर्डर में रखना। तो एक अलमारी है जहाँ पर स्टूल वगैरह जो सामान है उसको क्या एक ऑर्डर में रखा जा रहा है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा सेट इन ऑर्डर। फिर इसके बाद देखिए ये सफाई हो रही है, तो साइन में क्या आता है, सफाई आती है। स्टैंडर्डाइज में क्या होता है, जो भी हमने एक काम किया है, नंबर एक काम ये था ऑर्डर अनावश्यक चीज़ों को हटाना, नंबर दो में काम ये था कि ऑर्डर में रखना, ठीक है। नंबर थ्री में काम था सफाई करना। तो ये तीनों काम हुए हैं कि नहीं हुए ये यहाँ पर हम देखते हैं। तो ये यहाँ पर दिखाया जा रहा है स्टैंडर्डाइज, ठीक है। सस्टेन में क्या होता है कि यहाँ पर हमको देखना होता है कि मशीन जो है चालू हालत में है कि नहीं है, और जो जो सेल्फ डिसिप्लिन है वो भी यहाँ पे देखा जाता है, ठीक है। तो इसका अर्थ क्या होता है, सस्टेन का मतलब होता है कि सेल्फ डिसिप्लिन, और क्या होता है, मशीनों को चालू हालत में रखना, ये सस्टेन के अंतर्गत आता है। तो ये आप समझ गए होंगे, ठीक है। बस इतना याद रखना है कि यहाँ पर मान लीजिए शॉर्ट ना दे के सेरी पूछ लेता है कि सेरी में क्या किया जाता है, तो सेरी में अनावश्यक चीज़ों को हटाते हैं। सीटोन में क्या होता है, सीटोन में वस्तुओं को क्रम में रखते हैं, ऑर्डर में रखते हैं। शीशों को मतलब क्या होता है, शीशों में क्या होता है, हम लोग चीज़ों की सफाई रखते हैं, जो भी वर्कशॉप में जो भी सामान रखे हुए हैं या सरफेस है उनकी साफ़ सफाई, ठीक है। वर्कशॉप की साफ़ सफाई हमारी शीशों में आएगा। शिकेशु में क्या आएगा, इसको आसान भाषा में याद करने के लिए इसको शिकेश बोलिए, है ना, तो याद हो जाएगा। शिकेश में क्या होता है, ये तीनों चीज़ें जो होती हैं ये इसके अंतर्गत आती हैं, ठीक है। शिकेश में क्या होता है, साफ़ सफाई प्लस इसमें जो वस्तुएं हैं, जो टूल हैं उनको ऑर्डर में रखना प्लस छटनी, इसके अंतर्गत ये तीनों आ जाता है, ठीक है। और सिकेशु में क्या होता है, इसे हम क्या बोलेंगे, इसे हम बोलेंगे सिक्स के। इसे क्या बोलेंगे, इसे हम बोलेंगे सिक्स के। सिक्स के में क्या होता है, वर्कशॉप की वर्कशॉप की सफाई करना, तो हमारा इसमें साइन में आ गया है ना। और तीनों की बात करेगा तो तीनों हमारा इसमें आ गया। कौन कौन से, वर्कशॉप की सफाई करना प्लस ऑर्डर में रखना, छटनी करना, ये हमारा इसमें आ गया। इसमें क्या आता है, जैसा कि हमने बताया था, मशीन को चालू हालत में रखना सस्टेन कहलाता है, या फिर सेल्फ डिसिप्लिन, मतलब कि वहाँ पे जो भी आप काम कर रहे हो एक डिसिप्लिन में, एक नियम के अनुसार आप वहाँ पे करिए, वो सस्टेन के अंतर्गत आता है, ठीक है। ये फाइव एस हो गया। फाइव एस देखिए क्यों है, इससे अगर आप इसके अंतर्गत आप कोई भी वर्कशॉप में काम होता है, फैक्ट्री में काम होता है, तो वहाँ पे क्या प्रोडक्शन अच्छा होता है, ठीक है। साफ़ सफाई भी ज़रूरी होती है, ऑर्डर में रखना, टूल को ऑर्डर में रखना होता है। अगर आप नहीं रखोगे तो फिर वहाँ पे दूसरा व्यक्ति जो नया आएगा वो ढूंढेगा टूल कहाँ पर, उससे समय ज़ाया होगा, है ना। साइन है, साफ़ सफाई होनी चाहिए जिससे कि वो जो भी आप वर्क पीस बना रहे हो अच्छा बनेगा। स्टैंडर्डाइज में क्या होगा कि वहाँ पर आप साफ साफ साफ़ सफाई प्लस यहाँ पर देखा जाता है कि साफ़ सफाई प्लस ऑर्डर में वस्तुएँ रखी हुई कि नहीं है ना, छटनी हुई हुई कि अनावश्यक वहाँ पे चीज़ें तो नहीं पड़ी हुई, ये सब वगैरह देखते हैं। और सस्टेन लास्ट जो हमने बताया कि यहाँ पर चालू हालत में मशीन को देखते हैं कि मशीन हमारी चालू हालत में है कि नहीं। तो फाइव एस के फ़ायदे क्या हैं? फाइव एस के फ़ायदे ये हैं कि उत्पादन में बढ़ोतरी, ठीक है। अगर आप फाइव एस की पद्धति का किसी भी फैक्ट्री में अगर प्रयोग होता है तो उसका फ़ायदा ये होता है कि उत्पादन में बढ़ोतरी होती है ना। तो सिंपल सी बात है कि अगर साफ़ सफाई होगी, सभी नियम कानून वहाँ पे मतलब जो रूल रेगुलेशन है वो उन, उनका पालन किया जाएगा, तो वहाँ पे क्या है मास प्रोडक्शन होगा, उत्पादन में बढ़ोतरी होगी, गुणवत्ता में भी बढ़ोतरी होगी। मान लीजिए साफ़ सफाई है तो टूल वगैरह भी हमारा अच्छे से एक्यूरेसी बनेगा, ठीक है, लागत में कमी भी आएगी। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट फाइव एस के फ़ायदे हो जाते हैं जो कि आपको याद रखना है। जैसे कि हमने बताया वही यहाँ पर भी दिया गया है, तो आप इसको भी रीड कर सकते हैं, लेकिन अच्छे से हमने सबके बारे में बता दिया है तो इसमें भी कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। जो यहाँ पर लिखा हुआ है बस वो जो हमने बताया वही है, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ से भी आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं। अब हम लोग पढ़ रहे हैं रिसाइकलिंग, कंपोस्टिंग के बारे में पढ़ेंगे, लैंडफिल्स के बारे में पढ़ेंगे, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए इसके बारे में हम लोग देख लेते हैं कि रिसाइकलिंग क्या होता है और क्यों करते हैं। तो रिसाइकलिंग करते हैं तो आप अत्यधिक ऊर्जा और संसाधन का बचाव कर सकते हैं, जिससे प्रदूषण में भी कमी आई। अगर आप रिसाइकलिंग करते हैं, रिसाइकलिंग रिसाइकलिंग क्या होता है, मान लीजिए कोई प्रोडक्ट आपने यूज किया और उसको फेंक दिया, तो उसकी रिसाइकलिंग करके फिर से उस चीज़ को बनाया जाता है। मान लीजिए कोई आपने पानी पिया और बॉटल फेंक दिया, तो उस बोतल का किसी अन्य चीज़ में यूज कर लिया कर लिया गया, रिसाइकलिंग कहलाता है। अगर उसका यूज नहीं करोगे, मतलब अगर कंपनी या कोई भी यूज नहीं करता है, तो फिर बोतल क्या वहाँ पे पड़ी रहेगी कहीं भी खुले स्थान पर, तो फिर क्या होगा, पानी वर्षा होगी, फिर वो प्रदूषण में कन्वर्ट हो जाएगी, तो उससे क्या होती है, प्रदूषण होता है। तो ये प्रदूषण में कमी आती है अगर क्या है रिसाइकलिंग किया जाए। मान लीजिए आप कोई भी प्रोडक्ट यूज कर रहे हो, वो अब यूजलेस हो गया तो आपने फेंक दिया, तो उसका अगर रिसाइकलिंग किया जाएगा, फिर से किसी अन्य चीज़ में उसका यूज किया जाएगा, तो उससे क्या होगा, प्रदूषण में कमी आएगी, और उसी को हम बोलते हैं रिसाइकलिंग। आप समझ गए होंगे रिसाइकलिंग क्या होता है। तो रिसाइकलिंग करते हैं तो आप अत्यधिक ऊर्जा और संसाधन का बचाव कर सकते हैं, संसाधन का बचाव कर सकते हैं, अत्यधिक ऊर्जा का बचाव कर सकते हैं, ये आप अच्छे से समझ पा रहे होंगे, जिससे कि इस प्रदूषण में भी कमी आएगी। नेक्स्ट पढ़ते हैं कंपोस्टिंग के बारे में। रिसाइकलिंग के बारे में जान लिया, आप कंपोस्टिंग के बारे में जानते हैं, ये भी आपको क्वेश्चन एग्जाम में आता है और यही थ्योरी आपको दे देता है और आप चार ऑप्शन दे देता है कि रिसाइकलिंग, कंपोस्टिंग, लैंडफिल्स, तो उसमें आपको सिलेक्ट करना होता है। कंपोस्टिंग क्या होता है, यह एक प्राकृतिक तरीका है। तो कंपोस्टिंग क्या है, एक नेचुरल तरीका है जिससे कोई खतरनाक बाई प्रोडक्ट नहीं होता है। सामग्री निपटान का इस विधि से सामग्री को कार्बनिक कंपाउंड में बदल दिया जाता है, इसे प्रयोग खाद के रूप में किया जा सकता है। ठीक है, तो जो हम लोग जो भी है हमने प्रोडक्ट वगैरह यूज किया है और यूज करने के बाद उसको फेंक दिया है, तो ये नेचुरल तरीके से उसका फिर से उत्पादन किया जाता है। तो ये नेचुरल तरीका होता है, एक नेचुरल विधि है जिसमें कोई खतरनाक बाई प्रोडक्ट नहीं होता है। ठीक है, सामग्री निपटान का इस विधि में सामग्री को कार्बनिक कंपाउंड में बदल दिया जाता है। मतलब कि जो भी आपने प्रोडक्ट यूज किया है, ठीक है, तो उसको कंपोस्टिंग विधि के माध्यम से छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट दिया जाता है। मतलब उसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए गए बहुत ही महीन, तो उस कार्बनिक कंपाउंड मतलब क्या, कार्बन के टुकड़ों में बदल दिया गया। फिर उसका प्रयोग किसमें, खाद के रूप में किया जा सकता है। तो कंपोस्टिंग क्या एक प्रकार की प्राकृतिक क्रिया है, ठीक है, जिसको इसमें जब हम प्रोडक्ट को नष्ट करते हैं तो उस नष्ट करने में हम कार्बनिक कंपाउंड में बदल देते हैं, मतलब छोटे-छोटे टुकड़ों में बदल कर उसका प्रयोग हम खाद के रूप में प्रयोग करते हैं। ये होता है हमारा कंपोस्टिंग। अच्छे से याद हो गया होगा। लैंडफिल्स क्या होता है, तो लैंडफिल्स ये होता है, इस विधि में एक बड़ी जगह पर ज़मीन को खोदकर उसमें सारी सामग्री भर दी जाती है। इस विधि में क्या होता है कि बड़ी जगह पर, मतलब बड़ा सा जहाँ पर मैदान वगैरह है, खुली जगह है, वहाँ पर क्या करेंगे, ज़मीन को खोदकर उसमें सारी सामग्री को भर दी जाती है। मतलब जो भी प्रोडक्ट वगैरह है, जो ठीक है, मान लीजिए वो टूल वगैरह या प्लास्टिक वगैरह कुछ भी आप मान लीजिए, जो भी वस्तुएं हैं वो यूजलेस हो गई हैं, तो उनको क्या करेंगे, वो प्रदूषण ना फैलाएं इसलिए क्या करेंगे, ज़मीन खोदकर एक खुली जगह पर, जहाँ अनावश्यक जगह वहाँ पे खोदकर उसमें क्या है, सारी सामग्री को वहाँ पे भर देंगे। ठीक है, तो ये हो, इसे बोलते हैं लैंडफिल्स, याद रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर बेकार सामग्री को जला देना, बर्निंग द वेस्ट मटेरियल. यदि आप लैंड यदि आप रिसाइकलिंग नहीं कर पाते, रिसाइकलिंग मतलब प्रोडक्ट को दोबारा से बनाना, ठीक है, लैंडफिल्स या लैंडफिल्स को स्थापित करने का उचित स्थान नहीं। लैंडफिल्स को स्थापित करने का उचित स्थान नहीं मतलब कि जैसे कि मान लीजिए जहाँ पर भी इस यूजलेस प्रोडक्ट को ज़मीन के नीचे रखना है, ठीक है, वहाँ पर उसके लिए मान लीजिए उचित स्थान नहीं मिल रहा है, तो आप अपने घर में उत्पन्न कचरे को जला सकते हैं। ठीक है, जो भी यूजलेस कंपोनेंट है, वस्तुएं हैं, उनको क्या है, जला सकते हैं। कचरे को उच्च तापमान पर नियंत्रित ढंग से जलाना जिससे वाष्प और राख बने, यह एक कचरे की खत्म करने की मान्य पद्धति है। मतलब जो भी आप जलाएं वो राख में कन्वर्ट हो जाना चाहिए।
ठीक है, तो आप अपने घर में उत्पन्न कचरे को जला सकते हैं। कचरे को जो है उच्च तापमान पर नियंत्रित ढंग से जलाना जिससे वाष्प और राख बने, यह एक कचरे की खत्म करने की मान्य पद्धति है। मतलब इन्होंने ये कहा है कि जो भी आप प्रोडक्ट है वो ख़त्म कब हो, कब आप उसको मानेंगे, जब वह वाष्प और राख के रूप में कन्वर्ट हो जाए। जब तक वह वाष्प या राख में कन्वर्ट ना हो तब तक आप ये ना समझें कि वो प्रोडक्ट मतलब बिल्कुल नष्ट हो जाए। वो बिल्कुल नष्ट नहीं हुआ होगा जब तक वो राख में कन्वर्ट नहीं होगा। बेकार सामग्री के निपटाने के लाभ क्या-क्या होते हैं? तो अगर बेकार सामग्री जो भी होती है, कोई भी प्रोडक्ट, ऐसा भी वस्तुएं हो, अगर उनका आप उनका आप वेस्ट कर देते हो, उनको मतलब कि रिसाइकलिंग कर देते हो या कंपोस्टिंग कर देते हो या लैंडफिल्स कर देते हो, है ना, तो उससे क्या फ़ायदे होंगे? या फिर उसको जला के नष्ट कर देते हो, उसके फ़ायदे क्या होंगे? फ़ायदा नंबर एक होगा कि कार्यशाला बिल्कुल साफ़ रहेगी। मान लीजिए फैक्ट्री में ही अननेसेसरी वस्तुएं अगर वहाँ पे पड़ी हुई हैं तो अगर उनको हम नष्ट नहीं करेंगे, उन्हें लैंडफिल्स नहीं करेंगे, कंपोस्टिंग नहीं करेंगे, बाहर नष्ट नहीं करेंगे, तो उससे क्या होगी, वर्कशॉप गंदी रहेगी। तो अगर हम साफ़ सफाई वगैरह करते हैं, ये सब करते हैं, तो उससे क्या वर्कशॉप साफ़ रहेगी, स्वास्थ्य खराब नहीं होता है, आर्थिक दक्षता में वृद्धि होती है, वातावरण में प्रतिकूल प्रभाव की कमी होती है। ठीक है, तो ये यहाँ पर आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट है यहाँ पे इंक्रीनेशन, भस्म करना। वही जो भी हमने बताया कि जो आप लोग नहीं मान लीजिए लैंडफिल्स कर पा रहे हैं या कंपोस्टिंग नहीं कर पा रहे, तो उसको आप घर में जला सकते हैं। ये तो घर की बात हो गई। अगर फैक्ट्री में, फैक्ट्री में तो आप थोड़ी जलाओगे, फैक्ट्री में ही ये सारे जितने भी प्रोडक्ट यूजलेस हो जाते हैं तो उनकी रिसाइकलिंग या कंपोस्टिंग या लैंडफिल्स, ये तीनों में से एक किया जाता है। ठीक है, मोस्टली रिसाइकलिंग और कंपोस्टिंग ज़्यादा आसान रहता है। यह हम, हम पढ़ रहे थे इंक्रीनेशन के बारे में। क्या होता है कि यह एक कूड़ा कचरा को जलाने की प्रक्रिया है। तो एग्जाम में अगर पूछ पूछ लिया जाए कि इंक्रीनेशन क्या होता है, है ना, अभी सिंचाई विभाग के में पूछा गया था, है ना, कि अभी सेफ्टी चैप्टर से दो क्वेश्चन आए थे, तो वो आगे हम आपको बताएंगे क्या पूछा गया था। तो इंक्रीनेशन क्या होता है, यह कूड़ा कचरा को जलाने की प्रक्रिया। तो एग्जाम में कैसे पूछेगा, ये भस्म करना नहीं दिया होगा, वहाँ पे पूछेगा इंक्रीनेशन क्या है उसको, और हिंदी में भी इंक्रीनेशन लिख देगा और फिर इस चार ऑप्शन दे देगा। तो आंसर क्या लगाएंगे आप, यह है कूड़ा कचरा जलाने की प्रक्रिया है जिसमें यह अदहनशील राख, धुआं और ऊष्मा के परिवर्तित हो जाता है। मतलब क्या है, मतलब इंक्रीनेशन मतलब है जलाना प्रोडक्ट को, यूजलेस प्रोडक्ट को, उसको जलाएंगे तो धुआं ऊष्मा के रूप में परिवर्तित हो जाता है या ऊष्मा आदि को पर्यावरण में मुक्त करता है। ठीक है, अगर आप उसको जलाओगे तो इससे क्या होगा, पर्यावरण में मुक्त करता है या अपशिष्ट का आयतन नब्बे परसेंट कम कर देता है। कभी-कभी इसका उपयोग विद्युत पावर उत्पादन करने में भी किया जाता है ना। आप देखते होंगे जो भी कभी-कभी कुछ ऐसे प्रोडक्ट होते हैं जिनका हम लोग, जो यूजलेस प्रोडक्ट होता है उनका हम विद्युत पावर में उत्पादन करने में भी प्रयोग करते हैं।
इसके बाद है वेस्ट कंपोजिशन, यह ये क्या है हमारा पुनः उपयोगी बनाना। अपशिष्ट पदार्थ, अपशिष्ट पदार्थ जैसे डिब्बे, प्लास्टिक की बोतलों को एक गला कर, है ना, इनको क्या करते हैं, गला देते हैं, गला कर उन्हें पुनः उपयोगी बनाया जाता है। इस प्रक्रिया में स्थान की अधिक आवश्यकता होती है। मतलब इस प्रक्रिया में कौन सी प्रक्रिया, जिसमें हम डिब्बे, प्लास्टिक वगैरह को क्या है, गलाते हैं। तो गलाने के लिए एक प्रॉपर बाथ वगैरह चाहिए, है ना, प्रॉपर वर्कशॉप होनी चाहिए। तो उसमें क्या है, एक बड़ी सी जगह की आवश्यकता पड़ेगी, बड़ी सी इस प्रक्रिया में स्थान की अधिक आवश्यकता होती है। इस अतः इससे अतः इससे बनाना, परिवहन एवं एवं रख रखाव में कठिनाई आती है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा वेस्ट कंपोजिशन। नेक्स्ट है यहाँ पे कचरे बांटने के लिए कूड़ेदान का कलर कोड। अभी तक जो भी आपने पढ़ा उससे वो तो इम्पोर्टेंट है ही है, उससे कई गुना ये इम्पोर्टेंट, ये टेबल इम्पोर्टेंट है। कई स्टूडेंट को हो सकता है भूल जाता हो, लेकिन याद करने की ट्रिक हम आपको बता देंगे। कागज़ कैसे याद रखेंगे, कागज़ का कलर कोड ब्लू होता है। इसको ऐसे याद रखना है कि जैसे आप एग्जाम पेपर देने जाते हो तो वहाँ पर जो ओएमआर सीट होती है, अगर आपने कभी ऑफलाइन एग्जाम दिया हो तो उसमें ओएमआर सीट जो होती है उसमें कार्बन कॉपी लगी होती है, और कार्बन कॉपी कैसे होती है, ब्लू कलर में होती है। तो कभी भी पूछा जाए कि जो कागज़ ख़राब कागज़ है तो उसे हम किस डस्टबिन में फेंकेंगे, तो जो डस्ट किस डस्टबिन में फेंकेंगे, पूछने का मतलब है कि किस कलर के डस्टबिन में पूछे फेंकेंगे। तो जो भी ब्लू कलर का डस्टबिन होगा, ठीक है, जो भी ब्लू कलर का डस्टबिन होगा उसमें हम कागज़ जैसे बेकार वस्तुएं यहाँ पे डालेंगे। मान लीजिए कॉपी जो ख़राब है कॉपी है ना, कागज़ ख़राब है, जो यूजलेस कागज़ है, तो उसको हम कहाँ पे डालेंगे, नीले कलर के डस्टबिन में डालेंगे। तो एग्जाम में पूछेगा कि कागज़ के लिए कलर कोड क्या होता है, नीला होता है। प्लास्टिक के लिए आसान याद करना, अगर पूछे एग्जाम में कि प्लास्टिक के लिए हम क्या कलर कोड यूज करते हैं। प्लास्टिक अगर मान लीजिए कोई है, बोतल वगैरह है, वो यूजलेस हो गई है, अब वो यूज ठीक है, वो बेकार हो गई, तो उसको किस डस्टबिन, किस कलर के डस्टबिन में डालेंगे, तो उसे हम पीले कलर के डस्टबिन में डालेंगे। वहाँ पर पास ही आप याद रखिएगा प्लास्टिक होता है तो पास से हो जाएगा पीला, तो पीले याद रखिएगा। नेक्स्ट है धातु में कैसे याद रखेंगे धातु, तो ये भी पूछा जा सकता है कि धातु जो भी अनावश्यक मेटल है, ठीक है, अनावश्यक मेटल है, यूजलेस मेटल है, उसको हमें आ, किस डस्टबिन के कलर कोड में डालते हैं, उस मतलब उसके डस्टबिन का जो कलर है वो क्या होता है, तो वो लाल होता है। इसको कैसे याद रखेंगे, जो भी मेटल होता है उसको आप गर्म करोगे तो वो कैसा कलर हो जाता है, उसका रेड कलर हो जाता है। तो कभी भी एग्जाम में पूछेगा कि अगर हमें धातु वेस्ट मटेरियल है, ठीक है, तो उसको हम किस कलर के डस्टबिन में डालेंगे, तो रेड कलर में डालेंगे। कांच को कैसे याद रखेंगे, कांच कांच का कलर कोड क्या होता है, पूछेगा एग्जाम में कि अगर हमें कांच, यूजलेस कांच ले, मान लीजिए आपके घर में शीशा है, है ना, ग्लास है, तो वो टूट गया है, अब उसको आपको डालना है, तो किस डस्टबिन, किस कलर के डस्टबिन में डालोगे, ग्रीन कलर के डस्टबिन में डालोगे, उसका कलर क्या होगा, ग्रीन होगा। इसको कैसे याद रखेंगे, सामान्यतः आप देखिएगा जब भी आप पार्क वगैरह में कभी कभी टहलते हैं, ठीक है, पार्क वगैरह में टहलते हैं तो वहाँ पे घास होती है। घास किस कलर में होती है? हरे कलर की होती है। तो जब वहाँ पे टहलते हैं तो कभी कभी क्या होता है, लोग कहते हैं कि वहाँ पे लोग क्या एक सामान्य थिंकिंग रहता है कि वहाँ पे नंगे पाँव ना टहलिए। मान लीजिए किसी ने कांच वगैरह वहाँ पे फेंक दिया है, कोई टूटा सामान फेंक दिया तो वहाँ पे कांच लग सकता है। तो इस प्रकार की एक स्टोरी है, मतलब कि इसको रियल नहीं लेना, कोई चीज़ कोई कोई भी चीज़ अगर हम बताते हैं उसको रियल नहीं समझना, बस याद करना, याद करने का तरीका बता रहे हैं। तो मान लीजिए एक मैदान है घास का, वो घास कैसी होती है? हरी, ठीक है, हरी। वहाँ पे क्या मिल सकता है? कांच मिल सकता है, है ना। तो कांच कलर, कांच के लिए कलर कोड क्या हो गया? हरा। तो इस प्रकार से याद रखना है। खाद्य सामग्री के लिए क्या होता है? खाद्य सामग्री, खाद्य सामग्री के लिए आ, काला जामुन, कुछ भी खाने की चीज़ ऐसे सोच लीजिए जो ब्लैक कलर की होती है, है ना। तो जामुन कैसे होता है? ब्लैक कलर का होता है, उसको आप याद रख सकते हैं। तो खाने की सामग्री जामुन वाला ख़राब हो गया तो किस प्रकार के कलर के डस्टबिन में डालोगे आप? काले कलर, ब्लैक कलर के डस्टबिन में डालोगे। तो ठीक है, खाद्य सामग्री के लिए कलर कोड क्या होगा? ब्लैक कलर होगा, याद रहे, याद रहना चाहिए। अगर इनमें से कोई, अगर इनमें से एग्जाम में से कोई कुछ और पूछ लेता है तो वो हमारा किस में आ जाएगा? वो हमारा अन्य में आ जाएगा। तो अन्य में आ जाए तो वहाँ पर हम लगाएंगे स्काई ब्लू, क्या है वहाँ पे स्काई ब्लू ऑप्शन में दिया होगा, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग पढ़ते हैं, नेक्स्ट हम पढ़ते हैं व्यावसायिक स्वास्थ्य खतरों के बारे में। व्यावसायिक स्वास्थ्य खतरों के प्रकार बहुत ही इंपॉर्टेंट। यहाँ से क्वेश्चन आप सामान्यतः एग्जाम में देखे होंगे और आपको खुद आगे जब आप पढ़ोगे तो वहाँ पे आपको खुद भी मालूम हो जाएगा, ठीक है। तो व्यावसायिक खतरों के प्रकार कौन कौन से होते हैं? तो नंबर एक होता है शारीरिक खतरा। नंबर क्या होता है? नंबर एक होता है शारीरिक खतरा। ये क्या होते हैं? Types of occupational health hazard. ये क्या होते हैं? व्यावसायिक खतरों के प्रकार होते हैं। अब देखिए जो ये ये जो हमारा शारीरिक खतरा है, फिजिकल हैजार्ड है, जो केमिकल हैजार्ड है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। एग्जाम में ये पूछता है कि निम्न में से कौन सा खतरा, कौन सी बीमारी है या कौन सा, तो वो किसके अंतर्गत आता है, वो आगे आपको समझ में आएगा। तो उसमें पूछेगा फिजिकल, निम्न में से कौन सा फिजिकल हैजार्ड है, निम्न में से कौन सा केमिकल हैजार्ड है, इस टाइप से क्वेश्चन पूछेगा। तो आगे हम देखते हैं कि फिजिकल फिजिकल हैजार्ड में क्या क्या आता है और केमिकल हैजार्ड में क्या आता है, और जीव विज्ञान, ये इम्पोर्टेंट नहीं है फिर भी देख लेंगे, और शारीरिक विज्ञान संबंधी खतरे में क्या क्या आता है। चलिए आगे देख लेते हैं हम लोग। मैकेनिकल खतरा, शारीरिक खतरा, केमिकल खतरा, जीव विज्ञान, शारीरिक। इसके आगे हम लोग देख रहे थे मैकेनिकल खतरा, ठीक है। मैकेनिकल खतरा, इलेक्ट्रिकल खतरा, मनोवैज्ञानिक खतरा, श्रम दक्षता खतरा। ये क्या है? ये क्या है? फिजिक, ये क्या है? ये हम लोग क्या पढ़ रहे हैं? ये हम लोग पढ़ रहे हैं फिज व्यवसायिक स्वास्थ्य खतरों के प्रकार, types of occupational health hazard. कभी कभी हम लोग कुछ पढ़ रहे होते हैं लेकिन पता नहीं होता पढ़ क्या रहे हैं, तो क्या हम पढ़ रहे हैं, ये हम types of occu occupational health hazard के टाइप पढ़ रहे हैं। अब हम पढ़ेंगे कि मैं जे, जे, ये तो हमने बता दी कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट है, तो दो इसमें आपके दो इंपॉर्टेंट है, फिजिकल हैजार्ड, केमिकल हैजार्ड, और यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट है मैकेनिकल हैजार्ड, और यहाँ पर इलेक्ट्रिकल हैजार्ड। ये चार बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देखते हैं फिजिकल हैजार्ड में क्या क्या आता है। तो ये आपको ध्यान से देखना है, ये लिस्ट आप देख रहे होंगे स्क्रीन में, ये आपको याद रख लेना है चारों, ये बहुत ही अच्छे से याद रखना है। एग्जाम में पूछता है कि रेडिएशन किस हैजार्ड के अंतर्गत आता है, ये पूछ लेगा कि फिजिकल हैजार्ड में कौन सा आता है, एक इनमें से एक ऑप्शन दे देगा, उसमें आपको सिलेक्ट करना होगा। तो फिजिकल हैजार्ड में क्या क्या आता है, शोर। देखिए फिजिकल हैजार्ड मतलब कि फिजिकल मतलब जैसे आपने मेटल की प्रॉपर्टी पढ़ी होगी तो फिजिकल प्रॉपर्टी आपने पढ़ा होगा, और एक पढ़ा होगा mechanical property. Physical property metal में क्या होता है, जिस जिसको हम बदल ना सके वो हमारी फिजिकल प्रॉपर्टी होती है। मैकेनिकल प्रॉपर्टी क्या होती है, जिसको हम बदल सकते हैं, जैसे मेलेबिलिटी है, है ना, हार्डनेस है, टफनेस है, ये क्या है, ये हमारे ये मैकेनिकल प्रॉपर्टी है ना। और फिजिकल प्रॉपर्टी जैसे रंग है, है ना, उसका भार है, डेंसिटी है मेटल का, तो ये क्या है, फिजिकल प्रॉपर्टी, इसे हम बदल नहीं सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो फिजिकल प्रॉपर्टी में क्या क्या आएगा हमारा, शोर आएगा, गर्म तथा ठंडा, वाइब्रेशन, रेडिएशन, सजावट। इसमें अगर आपको सब तो याद करना ही करना, लेकिन सबसे ज़्यादा आपको याद रखना है कि रेडिएशन एग्जाम में और मॉक टेस्ट में हो सकता है हम ये क्वेश्चन आपको दें कि हम पूछेंगे कि आयनीकरण या रेडिएशन किस हैजार्ड की, किस ऑक्यूपेशनल हैजार्ड के अंतर्गत आता है। तो रेडिएशन जो है फिजिकल फिजिकल हैजार्ड के अंतर्गत आता है, ठीक है। क्या याद रखना है, रेडिएशन जो होता है फिजिकल हैजार्ड के अंतर्गत आता है, रट लीजिएगा। रेडिएशन दे सकता है या फिर आयनीकरण दे सकता है। तो आयनीकरण किसके अंतर्गत आता है या रेडिएशन किसके अंतर्गत आता है? देखिए आयन का मतलब क्या होता है, रेडिएशन ही तो होता है ना, बहुत सारी किरणें तो होती हैं, तो वो क्या है, रेडिएशन। तो ये फिजिकल प्रॉपर्टी है। फिर क्या है ये हमारा फिजिकल हैजार्ड है, सॉरी, ठीक है। केमिकल हैजार्ड के अंतर्गत क्या क्या आता है, इसमें भी आपका इंपॉर्टेंट है रेडियोधर्मी, ठीक है। तो एग्जाम में पूछेगा कि रेडियोधर्मी किस हैजार्ड के अंतर्गत आता है, ऑप्शन देगा फिजिकल हैजार्ड, केमिकल हैजार्ड, है ना, मैकेनिकल हैजार्ड, इस टाइप से आपको ये ऑप्शन में देगा। तो केमिकल हैजार्ड में क्या क्या आता है, ज्वलनशील, विस्फोटक, विषाक्त, क्षयकारी, रेडियोधर्मी, ये सारे आपको याद रखने हैं। ज्वलनशील, विस्फोटक पूछेगा विस्फोटक कौन सा है, तो ये हमारा केमिकल खतरा है। विषाक्त क्या है, केमिकल हैजार्ड है। क्षयकारी है, सबसे इम्पोर्टेंट है इसमें आपका ज्वलनशील, तो आप याद याद ही रहेगा आपको, ये केमिकल की वजह से ही होता है, है ना। विस्फोटक और रेडियोधर्मी, तो रेडियोधर्मी किस प्रकार का हैजार्ड है, केमिकल हैजार्ड है, और विस्फोटक केमिकल हैजार्ड। अगर आपसे हम पूछ ले आयनीकरण किसका है, आयनीकरण, आयनीकरण कौन सा ऑक्यूपेशनल हैजार्ड है? तो कौन सा ऑक्यूपेशनल हैजार्ड? ऑक्यूपेशनल मतलब व्यवसायिक, हैजार्ड मतलब खतरा। तो ऑक्यूपेशनल हैजार्ड कौन सा है? ये आयनीकरण, ये हमारा है फिजिकल हैजार्ड। अभी हम लोगों ने पढ़ा ना आयनीकरण, ठीक है। चलिए नेक्स्ट को, नेक्स्ट की ओर चलते हैं। तो रेडियोधर्मी याद रहे ना, हम पूछते रहेंगे बीच बीच में, रेडियोधर्मी और विस्फोटक हमारा केमिकल हैजार्ड के अंतर्गत आता है। जीव विज्ञान संबंधी खतरे कौन कौन से होते हैं? बैक्टीरिया, वायरस, फुंगी, प्लांट फे पेस्ट इन्फेक्शन, ये होते हैं, ठीक है। तो इसमें कोई इसमें ज़्यादा देखा नहीं गया है क्वेश्चन, जो भी हमने ऊपर दो बताए वो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बैक्टीरिया जीव विज्ञान में आप समझ जाओगे, वायरस भी समझ जाओगे, फंगस वगैरह, प्लांट पेस्ट इन्फेक्शन, ये सभी क्या बायोलॉजी है, बायोलॉजी संबंधित हैजार्ड है, ये भी ये तो आप आसानी से समझ जाओगे अगर एग्जाम में से आ भी जाते हैं क्वेश्चन। यहाँ पर शारीरिक विज्ञान संबंधी खतरा, ठीक है, शारीरिक विज्ञान संबंधी खतरा क्या क्या होता है? बढ़ती आयु, बीमारी, बुखार, थकावट, ये क्या है? शारीरिक संबंधी विज्ञान खतरा है। तो इससे काफ़ी कुछ इंपॉर्टेंट नहीं पूछा जाएगा, जो यहाँ पे पूछा जा सकता है वो हम यहाँ पे आपको बता रहे हैं। मनोवैज्ञानिक खतरा, मनोवैज्ञानिक मनोवैज्ञानिक खतरा में क्या क्या है? गलत प्रवृत्ति, धूम्रपान, ये वगैरह यहाँ पे आता है, ठीक है। आगे यहाँ पे देख लेते हैं मनोवैज्ञानिक खतरे में और क्या क्या कहता है? अल्कोहल्स, अप्रशिक्षित, खराब और तरीका, अनुपस्थित, अवज्ञा, ये हमारा यहाँ पे आता है, ठीक है। दुर्घटना प्रवृत्ति, भावनात्मक उत्तेजना, हिंसा, डराना, धमकाना, यौन उत्पीड़न, और ये हमारे इसमें, ठीक है, ये हमारा किस में आता है? ये आता है हमारा मनोवैज्ञानिक खतरा, जो इम्पोर्टेंट नहीं है, ठीक है। जो इम्पोर्टेंट है वही हम आपको बताते जा रहे हैं। नेक्स्ट यहाँ पे इम्पोर्टेंट है आपका मैकेनिकल हैजार्ड, ये आपको याद रखना है, ठीक है। ये जो ये पॉइंट है ये आपको याद रखना है, मैकेनिकल हैजार्ड। अभी हमने दो आप अभी हमने दो आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट याद कराए हैं। नंबर एक हमने फिजिकल हैजार्ड याद करा। फिजिकल हैजार्ड में क्या आपको याद कराया? आयनी विकिरण। क्या याद कराया? आयनी विकिरण, है ना। इसको आयनी विकिरण को और क्या कहते हैं? आयनी विकिरण को और क्या कहते हैं? रेडिएशन। क्या कहते हैं फ्रेंड्स? रेडिएशन। तो आयनी विकिरण और रेडिएशन किस में आता है? ये हमारा फिजिकल हैजार्ड। दूसरे नंबर में हम लोगों ने आपको क्या याद कराया? हमने याद कराया आपको विस्फोटक। क्या याद कराया? विस्फोटक याद रहेगा आपको, ठीक है। विस्फोटक याद कराया किसमें? केमिकल हैजार्ड में। और आपको रेडियोधर्मिता, रेडियोधर्मिता आपको याद कराया, जैसे कि हमने बताया विस्फोटक और क्या बताया? रेडियोधर्मिता। ये हमारा या रेडियोधर्मी किस में आता है? केमिकल हैजार्ड में आता है, याद रहेगा। चलिए मैकेनिकल हैजार्ड में क्या होता है? मैकेनिकल हैजार्ड में विचारहीन प्रशासन, घेराबंदी ना होना, सुरक्षा उपकरण ना होना। ये क्वेश्चन आप जब पढ़ोगे उसमें पूछता है कि निमी का एमसीक्यू है, आप क्वेश्चन बैंक पढ़ोगे तो वहाँ पर आपको क्वेश्चन मिलेगा निम्न में से कौन सा मैकेनिकल हैजार्ड है, तो वहाँ पे आपको ये ऑप्शन मिलता है और आंसर यही सही होता है। ठीक है, आ, कौन सा सुरक्षा उपकरण ना होना, सुरक्षा उपकरण ना होना, वहाँ पे ऑप्शन दिया है अनगार्डेड करके, मतलब कोई ग्राइंडर है मान लीजिए, वहाँ पर जो एक सपोर्ट के लिए दिया रहता है ना, मतलब कि गार्ड जो एक लगा होता है जिससे कि टूल वगैरह इधर उधर ना हो, सपोर्ट वगैरह, तो वहाँ पे जो एक गार्ड लगा होता है जिसके अंदर ग्राइंडिंग व्हील मूवमेंट करता है ना, थोड़ा सा सपोर्ट ऊपर से ऐसे देखा होगा आपने, कर्व की टाइप के होता है, तो वो जो गार्ड अगर नहीं लगा होता है, है ना, या सुरक्षा उपकरण नहीं यूज किया जा रहा है, तो वहाँ पर कौन सा खतरा हो सकता है, वहाँ पर हमारा मैकेनिकल हैजार्ड होगा। ठीक है, तो विचारहीन प्रशासन, घेराबंदी ना होना, ये इंपॉर्टेंट है। तीसरा, सुरक्षा उपकरण ना होना, सुरक्षा उपकरण ना होना, सेफ्टी टूल ना होना, सेफ्टी उपकरण, मान लीजिए आप हेलमेट नहीं यूज कर रहे हैं, है ना, वेल्डिंग करते समय, तो ये भी हमारा किस में आएगा, मैकेनिकल हैजार्ड में, मैकेनिकल हैजार्ड वहाँ पे होगा। ठीक है, तो आपसे पूछा जाए, मान लीजिए आप ग्राइंडिंग कर रहे हैं, उसमें हम चिप चिपिंग गॉगल्स वगैरह यूज नहीं कर रहे हैं, तो वहाँ पे कौन सा खतरा होगा, वहाँ पर हमारा मैकेनिकल हैजार्ड होगा। इस टाइप से एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ सकता है। तो सुरक्षा उपकरण ना होना, और फोर्थ ऑप्शन, फोर्थ है हमारा नियंत्रण उपकरण ना होना। ठीक है, नियंत्रण उपकरण ना होना, याद ये भी आपको आ, याद रस, याद रखना है। और सबसे इम्पोर्टेंट है सुरक्षा उपकरण ना होना, जिसको हमने काफ़ी हाईलाइट कर दिया, आपको याद रहेगा। इलेक्ट्रिकल खतरा में क्या क्या आएगा ये आप थोड़ा सा समझ सकते हो। अर्थिंग ना होना आपको लग भी रहा होगा, इलेक्ट्रिकल हैजार्ड है। शॉर्ट सर्किट होना, मतलब बिजली से संबंधित जो भी खतरा होगा वो हमारा इलेक्ट्रिकल हैजार्ड होगा। लीकेज धारा। फोर्थ है यहाँ पर खुला तार, है ना, खुला वायर है हमारा, किस में आएगा, हमारा इलेक्ट्रिकल हैजार्ड में आएगा। फ्यूज ना होना आदि हमारा इलेक्ट्रिकल हैजार्ड में आएगा। नेक्स्ट है श्रम दक्षता। अभी तक जो हम लोगों ने पढ़ा तीन इंपॉर्टेंट पढ़ा, एक हम लोगों ने पढ़ा और तीन हमने पहला नंबर में पढ़ा फिजिकल हैजार्ड, फिजिकल हैजार्ड पढ़ा, फिजिकल हैजार्ड में पढ़ा आयनीकरण या रेडिएशन। दूसरे नंबर पे जो काफ़ी इंपॉर्टेंट था हमने पढ़ा केमिकल हैजार्ड, केमिकल हैजार्ड में क्या पढ़ा, रेडियोधर्मी या विस्फोटक। फिर तीसरा जो था काफ़ी इंपॉर्टेंट था मैकेनिकल हैजार्ड, इसको क्या कहते हैं, मैकेनिकल हैजार्ड। मैकेनिकल हैजार्ड में हम लोगों ने क्या पढ़ा, अगर हम सेफ्टी टूल का यूज नहीं कर रहे, मान लीजिए आप ग्राइंडिंग वेल्डिंग कुछ भी कर रहे हैं, वहाँ पे सेफ्टी टूल का यूज नहीं कर रहे, या मशीन है कोई प्रॉपर जो मशीन में जो सेफ, सेफ्टी उपकरण होता है वो वहाँ पर यूज नहीं किया जा रहा है, तो वहाँ पर मैकेनिकल हैजार्ड का खतरा होगा। ठीक है, तो जो भी वर्कशॉप में मैं जिसको हम खतरे को रोक सकते हैं वो खतरा अगर हो रही है तो मैकेनिकल हैजार्ड है, क्योंकि आप हेलमेट पहन सकते हो, चिपिंग गॉगल्स लगा सकते हो, है ना, तो वो चीज़ उससे क्या है खतरा, आपको चोट लगे, चोट लगने से आप बचोगे। तो ये होते हैं मैकेनिकल हैजार्ड। नेक्स्ट है यहाँ पे श्रम दक्षता संबंधी खतरा।
श्रम दक्षता संबंधी खतरा क्या होता है? मैनुअल हैंडलिंग तकनीकी खराब होना, मशीन लेआउट गलत होना, इसे का भी कभी क्वेश्चन नहीं पूछा गया है। डिजाइन गलत होना, हाउस कीपिंग खराब होना, तो ये गलत टूल्स आदि, ये सब किस में आता है? ये श्रम दक्षता संबंधी खतरे में आता है। ठीक है, तीस मिनट की लगभग क्लास होगी। हमारा टारगेट हम लोग का रहता है कि लगभग तीस मिनट की क्लास हो, क्योंकि फ्रेंड्स थोड़ा सा अगर लॉन्ग वीडियो हो जाती तो अपलोड होने में काफ़ी टाइम लग जाता है, और जो टाइम हम आपको दिए होते हैं और वो टाइम में क्लास नहीं आ पाती। आप भी नाराज़ होते होंगे जो हम टाइम देते हैं उस क्लास में, उस टाइम में क्लास नहीं आ पाती, तो हमें भी बुरा फील होता है और आप भी नाराज़ हो जाते होंगे। इसलिए हम कोशिश करते हैं जल्द से जल्द वीडियो अपलोड हो, और इसीलिए हम कोशिश हमारी रहती कि कम टाइम में ज़्यादा आप चीज़ें आपको बता सकें। तो कल की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे साइन के पढ़ेंगे, साइन पढ़ेंगे, सेफ्टी साइन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास कल हो, होने वाली। आज जो हम लोगों ने पढ़ा फाइव एस के बारे में काफ़ी इंपॉर्टेंट हम लोगों ने पढ़ा। कल हम इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे सेफ्टी साइन के बारे में, और आगे ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है ना, कौन से सिंबल को क्या कहते हैं, प्रोविएशन साइन है ना, मैंडेटरी साइन, ठीक है। ये इनके कलर पूछे जाते हैं कि वार्निंग साइन का कलर क्या होता है, इसका कैसा आकार एंड चित्र होता है, ये बहुत ही एग्जाम में पूछा जाता है। इससे संबंधित क्वेश्चन सिंचाई विभाग में बोरिंग टेक्नीशियन में भी प्रीवियस पेपर में पूछा गया है। तो हर एग्जाम में इस टाइप से क्वेश्चन पूछा जाता है और यहाँ पे वो फिगर दे देता है कि ये फिगर है, बताइए इसको क्या कहते हैं। तो इस टाइप की क्लास, मतलब ये जो आ, हमने आपको अभी बताया, इसके डिटेल्स की क्लास कल होगी सिक्स पी एम में, सिक्स अथवा सेवन पी एम में। तो आ जाइएगा, I T fighter channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ऑन कर लीजिए, जैसी वीडियो अपलोड होगी तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। आज की क्लास आपको कैसी लगी है, फाइव एस के बारे में आपको कैसा लगा, और मैकेनिकल हैजार्ड, केमिकल हैजार्ड है ना, और फिजिकल हैजार्ड, इनके बारे में जो हमने आपको डिटेल्स में बताया, लैंडफिल्स, कंपोस्टिंग, इनके बारे में जो भी हमने आपको डिटेल्स में बताया, कलर कोड के बारे में जो भी बताया, ये क्या चीज़ें आपको याद हो गई हैं? अगर याद हो गई हैं तो कमेंट करके हमें बताइएगा कि हाँ सर याद हो गई, और क्लास कैसी लगी उसके बारे में फीडबैक दे दीजिएगा, हमें बहुत ही अच्छा लगता है जब आप फीडबैक देते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, बाय बाय। और Live Test देना भूलिएगा नहीं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्लिक कीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कीजिए। नाइन पी एम में Live Test होगा, पचास क्वेश्चन रहेंगे, तीस मिनट का टाइम दीजिएगा, तो नाइन से टेन पी एम के बीच में टेस्ट दे दीजिएगा, ठीक है। नाइन से टेन पी एम के बीच में Live Test होगा, जिसमें कि पचास क्वेश्चन हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में क्वेश्चन होंगे, ठीक है। ओके, फिर मिलते हैं, फीडबैक जरूर दीजिएगा, भूलिएगा नहीं। ओके, अपना ख्याल रखिएगा, बाय बाय, टेक केयर।